Hello everyone, apex classes के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक स्वागत है। बच्चों, लास्ट क्लास में हम पढ़ रहे थे गणितीय आगमन सिद्धांत और उस पर बेस हमने कुछ क्वेश्चन किए थे। गणितीय आगमन सिद्धांत क्या होता है वो समझा था और आज हम उन्हीं क्वेश्चनों को, मतलब गणितीय आगमन सिद्धांत से संबंधित और क्वेश्चन करके देख रहे हैं। देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित सभी n अवयव n के लिए गणितीय आगमन सिद्धांत को सिद्ध कीजिए। क्या है, क्या करना है? गणितीय आगमन से सिद्धांत से सिद्ध करना है। तो सबसे पहले n बराबर वन के लिए सिद्ध करेंगे, फिर n बराबर k के लिए मानेंगे। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। देखिए n बराबर वन की बात करें तो n बराबर वन पर LHS में n बराबर वन रखेंगे, क्या हो जाएगा? One plus one plus one, ये हो जाएगा टू। ठीक है, n बराबर वन RHS में रख दें तो क्या होगा? वन वन प्लस वन और one plus two upon three, ये हो गया तीन दूनी छः और छः बटा तीन मतलब हो गया दो। ठीक है, लिख सकते हैं अतः n बराबर वन पर कथन सत्य है। अतः n बराबर वन पर कथन सत्य है। ठीक है, माना n बराबर k पर कथन सत्य होगा। माना n बराबर k पर कथन सत्य होगा। क्या लिखें? n के स्थान पर k लिख देते हैं। One two two three plus k k plus one और प्लस बराबर हो जाएगा k into k plus one k plus two by three. इसे दे देते हैं हम समीकरण नंबर एक। ठीक है, और समीकरण नंबर एक देने के बाद हम n बराबर k plus one पर चेक करते हैं। अतः n बराबर k plus one पर n बराबर k plus one की बात करें तो क्या हो जाएगा? देखिए वन टू टू थ्री तो है ही, वन टू टू थ्री और आगे आ जाएगा k into k plus one, k into k plus one, और n बराबर k प्लस वन रखेंगे तो नेक्स्ट टर्म क्या होगी बच्चों, k प्लस वन और k प्लस टू। क्लियर। यहां से लेकर यहां तक की बात करें तो समीकरण नंबर एक से इसका मान रख देते हैं k, k plus one, k plus two by three, तो ये हो जाएगा k, k plus one, k plus two by three, और प्लस में है k प्लस वन और k प्लस टू। क्लियर। देखिए यहां से क्या कॉमन आ रहा है, k plus one, k plus two common आ रहा है, k plus one, k plus two common, और साथ में हो गया k by three plus one. ठीक है, यहां पर एलसीएम ले लेते हैं बच्चों, तो ये हो जाएगा k plus one, k plus two और k plus three upon three. देखते हैं n बराबर k प्लस वन अगर यहाँ रखें तो क्या आना चाहिए, k plus one, k plus two, k plus three by three आना चाहिए, और हमारा यही आ रहा है k plus one, k plus two, k plus three by three. तो हम लिख सकते हैं अतः n बराबर k प्लस वन पर कथन सत्य है। ठीक है, तो लिख सकते हैं गणितीय आगमन सिद्धांत से, गणितीय आगमन सिद्धांत से कथन प्रत्येक n अवयव कैपिटल N के लिए सत्य होगा, के लिए सत्य होगा। ओके, ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर वन जो अभी हमने करा, गणितीय आगमन सिद्धांत इसमें फॉलो हो गया और ये सिद्ध हो गया। देखते हैं next question, one three three five five seven, two n minus one, two n plus one and four n square plus six n minus one by three. Solve करते हैं। एन बराबर वन पर क्या हो जाएगा, एल एच एस, यहां वन रख दें, two into one minus one, two into one plus one, ये हो गया हमारा वन इंटू थ्री, थ्री हो जाएगा। और आर एच एस की बात करें तो आर एच एस में एन के स्थान पर वन रख दें तो one four into one square plus six into one minus one by three, तो ये हो गया छः और चार दस, दस में से एक गया नौ, और नौ बटा तीन का मतलब तीन। ठीक है, अतः n बराबर वन पर कथन सत्य होगा या है, ठीक है, क्लियर। अब मान लेते हैं कथन n बराबर k के लिए सत्य है, माना n बराबर k के लिए कथन सत्य है, क्लियर। N बराबर k के लिए कथन सत्य है, इसका मतलब one three three five, one three three five और आगे इसी तरह से जाएंगे तो ये हो जाएगा two k minus one, two k plus one, ठीक है, बराबर k four k square plus six k minus one by three. ये हो गई समीकरण नंबर एक। क्लियर है बच्चों? अब क्या करें, n बराबर k प्लस वन के लिए सिद्ध करते हैं, अतः n बराबर k प्लस वन पर, ठीक है, n के स्थान पर वन k प्लस वन रखें तो क्या होगा देखते हैं। ये टर्म्स तो ऐसी कैसी आएगी, टू के माइनस वन और two k plus one as it is. अब अगर यहाँ n के स्थान पर k प्लस वन रखते हैं बच्चों तो ये two k plus two minus one बनेगा, मतलब टू के प्लस वन बनेगा ये वाला पद, और अगला पद बनेगा टू के प्लस थ्री। तो अगला पद दोनों पद लिख देते हैं हम, क्या होगा, टू के प्लस वन और टू के प्लस थ्री, ठीक है। यहां से लेकर यहां तक समीकरण नंबर एक से मान रख देते हैं, क्या मान है, k four k square plus six k minus one by three plus two k plus one और two k plus three. Clear, ये हो गए हमारे मान। अब इसको हम एलसीएम लेके सॉल्व कर लेते हैं। देखिए इसको इससे गुणा कर दें, इसको इससे गुणा कर देंगे तो क्या बनेगा, आ, ये हो जाएगा four k cube plus six k square minus k, ठीक है। और ये तीन इससे गुणा हो जाएगा जब एलसीएम लेंगे तो यहाँ तीन गुणा हो जाएगा, आ, ये हो जाएगा टू के प्लस वन और two k plus three. Clear. अब इसको पूरी तरह से गुणा कर लेते हैं, ये हो जाएगा four k cube plus six k square minus k और थ्री को इससे मल्टीप्लाई कर लेते हैं पहले, सिक्स के प्लस थ्री बनेगा, क्या है, सिक्स के प्लस थ्री और मल्टीप्लाई में साथ में है two k plus three, okay, upon three, यही था, टू के प्लस थ्री साथ में है, यहाँ हमने सिक्स के प्लस थ्री कर दिया। और गुणा कर लेते हैं, ये बन जाएगा four k cube plus six k square minus k, और इसको गुणा करें तो छः दूनी बारह के स्क्वायर और छः तिया अट्ठारह के और तीन दूनी छः के और ये हो गया तीन तिया नौ बटे में तीन। और रीअरेंज कर लेते हैं, four k cube six k square बारह के स्क्वायर कितना हो जाएगा बच्चों, अट्ठारह के स्क्वायर, और अट्ठारह के और छः के चौबीस के, चौबीस के में से के गया तो तेईस के और प्लस नौ और बटे में तीन, ठीक है। अब क्या करें, देखिए ये एक त्रिघात व्यंजक है बच्चों, और त्रिघात व्यंजक सॉल्व कैसे करते हैं, यहाँ पर हम अंश की बात कर रहा हूँ, त्रिघात व्यंजक है, ठीक है। यहाँ पर हम k का मान रख के देखेंगे और k का किस मान पर ये पूरा व्यंजक जीरो हो रहा है वो देखेंगे पहले तो। देखिए के स्क्वायर प्लस तेईस के और प्लस नाइन, देखिए अगर इसमें k बराबर वन भी रख सकते हैं, टू भी रख सकते हैं, माइनस वन भी रख सकते हैं, माइनस टू भी रख सकते हैं, किसी एक पर ये जीरो होगा। देखिए पहली बात तो ये सारा प्लस में है, इसका मतलब माइनस की वैल्यू रखने पर जीरो होगा। माइनस वन रख के देखते हैं, माइनस वन रखेंगे तो यहाँ माइनस फोर आएगा, ये प्लस अट्ठारह आएगा और यहाँ माइनस तेईस आएगा और ये नौ बनेगा। तो नौ और आठ सत्रह और मतलब सत्ताईस, प्लस के सत्ताईस और माइनस के सत्ताईस। देखिए k बराबर माइनस वन रखने पर बच्चों ये जीरो हो गया। अगर त्रिघात व्यंजक सॉल्व करना नहीं आता है तो मैं बता रहा हूँ, उस पर ध्यान दीजिए, ठीक है। k बराबर माइनस वन रखने पर ये जीरो हुआ, इसका मतलब k प्लस वन जो है इसका एक सर्वसंभव गुणनखंड है, किसका, इस त्रिघात व्यंजक का, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, नाइन्थ और टेंथ में पढ़ते थे सर, ठीक है। अब k प्लस वन का हम इसमें भाग देंगे, दे लेते हैं यहाँ भाग, फोर के क्यूब प्लस अट्ठारह के स्क्वायर प्लस तेईस के और प्लस नाइन में k प्लस वन का अगर भाग दें तो के स्क्वायर से अगर गुणा करें, मतलब के स्क्वायर बार भाग दिया इसमें, तो क्या आएगा फोर के क्यूब फोर बार, ठीक है, फोर के क्यूब और प्लस फोर के स्क्वायर आ जाएगा। यहाँ पर भाग, यहाँ पर चिन्ह चेंज होते हैं, माइनस ये कैंसिल हो गया, अट्ठारह में से चार गए तो चौदह के स्क्वायर प्लस तेईस के अब कितनी बार जाएगा भाग, चौदह के बार जाएगा, तो यहाँ जाएगा चौदह के स्क्वायर और प्लस चौदह के, ठीक है, माइनस माइनस तेईस में से चौदह गए तो यहाँ बचेंगे नौ के और प्लस नौ, तो हम नौ बार और दे देंगे, ठीक है, ये हो जाएगा नाइन के प्लस नौ। कहने का मतलब हम इसको लिख सकते हैं के प्लस वन, गुणा में आएगा ना, जैसे छः में अगर दो का भाग दें तो दो तीन अच्छे होता है, तो दो गुणा तीन टुकड़े होते हैं, के प्लस वन और साथ में फोर के स्क्वायर प्लस चौदह के और प्लस नौ बटे में तीन, बटे में तीन चल ही रहा था। अब देखिए ये n बराबर k प्लस वन के लिए यही आना चाहिए क्या, देखते हैं ये जो हमारा क्वेश्चन था, अगर इसमें n के स्थान पर k प्लस वन रखें तो यहाँ तो k प्लस वन आएगा ही, और यहाँ आएगा four k plus one whole square plus six k plus one और यहाँ माइनस वन। तो देखिए ये वाला पार्ट तो मैच हो ही रहा है, हम इसको और सॉल्व करके देख लेते हैं, वही वैल्यू आ रही है तो हम लिख देंगे कि n बराबर k प्लस वन के लिए सत्य। देखो फोर के स्क्वायर बनेगा, ये आठ के बनेगा, प्लस फोर बनेगा, सिक्स के बनेगा और सिक्स बनेगा, मतलब सिक्स माइनस वन फाइव बनेगा, ठीक है। तो ये बन गया फोर के स्क्वायर, आठ और छः चौदह के और पाँच और चार नौ, बिल्कुल मैच हो रहा है, पाँच और चार नौ हो जाएंगे ना। तो देखिए ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट सेम है, फोर के स्क्वायर प्लस चौदह के प्लस नौ। इसका मतलब हम इसको चाहें तो उस तरह से लिख सकते हैं जैसा क्वेश्चन था, क्या k plus one four k plus one का whole square plus six k plus one और साथ में क्या था माइनस वन अपॉन थ्री, और यहाँ लिख देंगे अतः n बराबर k प्लस वन के लिए कथन सत्य है, ठीक है। और गणितीय आगमन सिद्धांत से कथन प्रत्येक n अवयव कैपिटल N के लिए सत्य होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए one into two, two into two square, three into two cube और n इंटू टू की power n, n minus one, two की पावर n प्लस वन, ठीक है। क्या करें यहाँ पर, सबसे पहले n बराबर वन पर, n बराबर वन पर एल एच एस सॉल्व करते हैं, वन इंटू टू की पावर वन, ये हो गया टू। आर एच एस सॉल्व कर लेते हैं, आर एच एस सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा वन माइनस वन, टू की power one plus one plus two, ठीक है। एन के स्थान पर हमने रख दिया वन, ये वन माइनस वन जीरो हो जाएगा, इसका मतलब ये जीरो, इसका मतलब ये दो आ गया। अतः n बराबर वन पर कथन सत्य है, n बराबर वन पर कथन सत्य है। क्लियर। इसके बाद क्या करें, माना n बराबर k पर कथन सत्य होगा। मान लिया n बराबर k पर कथन सत्य होगा, तो क्या करें, देखिए हो जाएगा ये one two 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 square plus three into two cube और प्लस k इंटू टू की पावर k बराबर ये हो जाएगा k माइनस वन टू की पावर k प्लस वन और प्लस टू, ठीक है। ये हो गई समीकरण नंबर एक, ठीक है। अब इसे समीकरण नंबर एक दे दिया। अब इसके बाद क्या करेंगे, अतः n बराबर k प्लस वन के लिए हम सिद्ध करके देखते हैं, देखते हैं क्या आता है। अतः n बराबर k प्लस वन पर, n बराबर k प्लस वन पर ये हो जाएगा k इंटू टू की पावर k, ठीक है। और अगला पद जो होगा वो हो जाएगा k प्लस वन इंटू टू की पावर k प्लस वन, n के स्थान पर k प्लस वन रखा है ना, तो k प्लस वन इंटू टू की पावर k प्लस वन, क्लियर। यहां से लेकर यहां तक का मान समीकरण नंबर एक से रख देते हैं, क्या है मान, k माइनस वन टू की power k plus one, k minus one और टू की पावर k प्लस वन और प्लस में टू प्लस टू और k प्लस वन और टू की power k plus one as it is. ये हमने रखा है मान समीकरण एक से, क्लियर है। अब समीकरण एक से ही मान रख दिया, उसके बाद यहां से देखिए क्या कॉमन आ रहा है, इन दोनों में से हम कॉमन ले लेते हैं टू की पावर k प्लस वन, इसमें से और इसमें से टू की power k plus one common ले लिया तो क्या बचा k माइनस वन और यहां से बचा k प्लस वन, ठीक है, और plus two as it is. यहां से वन से वन कैंसिल हो गया, टू की पावर k प्लस वन और k और k टू के प्लस वन, ठीक है। यहां पर हम देखिए जो टू की पावर वन है उसको हम इसके साथ शिफ्ट कर देते हैं, तो यहाँ पर हो जाएगा टू की पावर k प्लस टू हो जाएगा, ठीक है भाई। टू की पावर वन ऐड करेंगे इसमें तो टू की पावर k प्लस टू हो जाएगा, साथ में k और प्लस में टू। देखते हैं क्या आना चाहिए, n के स्थान पर k प्लस वन रखें तो k प्लस वन रखेंगे, वन से वन कैंसिल हो जाएगा, k k आएगा ओनली, टू की पावर k प्लस टू आएगा और प्लस टू आएगा, यही हमारा आ रहा है। देखिए यही हमारा आ रहा है, इसका मतलब लिख देंगे अतः n बराबर k प्लस वन के लिए कथन सत्य है, आ, सत्य होगा और गणितीय आगमन सिद्धांत से कथन प्रत्येक n अवयव कैपिटल N के लिए सत्य होगा, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये नेक्स्ट क्वेश्चन है one by two plus one by four plus one by eight so on one by two की पावर एन बराबर one minus one upon two की पावर एन, ठीक है।
क्या करें सबसे पहले, सबको पता है क्या करना है, n बराबर वन रखना है। n बराबर वन पर क्या हो जाएगा, एल एच एस इसमें रख दें वन, वन अपॉन टू की पावर वन कितना हो गया, वन बाई टू हो गया। आर एच एस में रख देते हैं one minus one upon two की पावर वन, तो ये हो जाएगा one minus one by two, मतलब ये हो गया वन बाई टू। अतः n बराबर वन के लिए कथन क्या हो गया, सत्य हो गया। अतः n बराबर वन पर कथन सत्य है। ठीक है, माना n बराबर k पर कथन सत्य होगा, मान लिया n बराबर k पर कथन सत्य होगा, तो क्या करें, n के स्थान पर क्या रख दें, k रख दें। ये हो जाएगा one by two plus one by four plus one by two power k equal to one minus one upon two power k, समीकरण नंबर एक। ठीक है, ये हमने समीकरण नंबर एक दे दी और अब क्या करेंगे, n बराबर k प्लस वन पर चेक करेंगे। अतः n बराबर k प्लस वन पर हमें यह सिद्ध करना होगा। ठीक है, n बराबर k प्लस वन की बात करें तो क्या जाएगा, one by two, one by four और so on one by two power k। ठीक है, और नेक्स्ट पद जो होगा वो हो जाएगा वन बाई टू की पावर k प्लस वन। n के स्थान पर k प्लस वन रख दिया। यहां से लेकर यहां तक का मान समीकरण नंबर एक से रखेंगे बच्चों, तो वन माइनस क्या मान है, one minus one upon two की पावर k है, one minus one upon two की पावर k, और प्लस में ये एज इट इज लिख देंगे टू की पावर k प्लस वन। किससे करा हमने, समीकरण एक से मान रखा है, किससे रखा है, समीकरण एक से। क्लियर। अब क्या करें, देखो यहाँ पर हमें थोड़ा सा सॉल्व करना है, एक चीज थोड़ा सा ध्यान दिया करो, यहाँ पर वन आ रहा है और हमारे n बराबर k प्लस वन में भी रखने के बाद भी वन आना चाहिए ऐसा कैसे, इसका मतलब हम इसको छेड़ेंगे नहीं, ऐसा ही चलने देंगे। हम सॉल्व करेंगे इन दोनों पदों को। ठीक है, तो यहाँ हम one minus one upon two की power k plus one upon two की पावर k प्लस वन, यहाँ वन माइनस इन दोनों में से कॉमन लिया वन अपॉन टू की पावर k, क्या बचेगा, यहाँ तो बचेगा वन और यहाँ क्या बचेगा, माइनस कॉमन ले लिया तो माइनस आ जाएगा, वन बाई टू बच जाएगा, यहाँ से वन बाई टू बच जाएगा बच्चों, ठीक है। अब ये हो गया one minus one upon two power k, one minus one by two, ये हो जाएगा वन बाई टू, ठीक है। और इसे हम लिख सकते हैं वन माइनस वन अपॉन, ये टू की पावर के है और यह टू की पावर वन है, ठीक है, तो ये हो जाएगा टू की पावर के प्लस वन। एन बराबर के प्लस वन रख के देख लो क्वेश्चन में, यहाँ रखेंगे तो एन के स्थान पर क्या आना चाहिए, के प्लस वन, और वही हमारा आ रहा है, तो हम लिख सकते हैं अतः एन बराबर वन के लिए, एन बराबर के प्लस वन के लिए कथन सत्य है। इसका मतलब गणितीय आगमन सिद्धांत से, गणितीय आगमन सिद्धांत से प्रत्येक एन अवयव कैपिटल एन के लिए कथन सत्य होगा, के लिए कथन सत्य होगा, ठीक है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, देखिए हाँ, n in upon six n plus four लेके आना है, one upon two point five नहीं है, one upon two into five है, ठीक है। ऐसे one upon five into eight है, one upon eight into eleven है, ये बात आप ध्यान रखिएगा। और यहाँ भी मल्टीप्लीकेशन में है, ठीक है, मतलब गुणा में है कुल मिला के। हम वही सबसे पहले करते हैं एन बराबर वन पर, एन बराबर वन कहाँ रखें, यहीं रखेंगे और आर एच एस के लिए इसमें रख लेंगे, एल एच एस में रख रहे हैं हम एन बराबर one, three into one minus one, और ये हो जाएगा three into one plus two, ठीक है। तो ये आ जाएगा थ्री माइनस वन टू हो जाएगा, और थ्री प्लस टू कितना हो जाएगा, फाइव हो जाएगा, फाइव टू जा टेन, मतलब पाँच दूनी दस, ये हो गया दस। और आर एच एस की बात करें तो R H S, R H S में एन के स्थान पर वन रख दिया, six into one plus four, ये भी आ गया एक बटा दस। अतः एन बराबर वन पर कथन सत्य है, अतः एन बराबर वन पर कथन सत्य। अब क्या करेंगे, एन बराबर के के लिए मान लेंगे कि माना एन बराबर के के लिए कथन सत्य होगा और एन बराबर के प्लस वन के लिए प्रूव करके बता देंगे। ध्यान दीजिए बच्चों, बहुत सी बार होता है कि बच्चा इतना सा क्वेश्चन करता है और उम्मीद करता है कि जैसे चार नंबर का क्वेश्चन है तो दो नंबर मिल जाए, नहीं मिलेंगे। एन बराबर वन के लिए में कुछ भी नहीं है। आपका जो मेन पार्ट है एन बराबर के प्लस वन, वो उस पर ही डिपेंड करेगा कि आपको मार्क्स कितने मिलने हैं। मतलब पूरा करेंगे तो पूरे मिलते ही हैं, कोई बात ही नहीं है, लेकिन ये नहीं कि इसमें आपको दो नंबर मिल जाए। एन बराबर वन कोई भी रख सकता है, मतलब छोटी क्लास का बच्चा भी आराम से रख सकता है। मेन जो है आपका पार्ट है इस क्वेश्चन में, इन क्वेश्चनों में एन बराबर के प्लस वन वाला, तो आप पूरा कंप्लीट करेंगे चार नंबर, अगर चार नंबर का क्वेश्चन है तो, और अधूरा करेंगे तो एक नंबर, आधा नंबर, डेढ़ नंबर, जैसा बच्चा टीचर दे दे वो रहेगा। ठीक है, माना एन बराबर के पर कथन सत्य होगा, तो मान लिया एन बराबर के पर कथन सत्य होगा, क्या हो जाएगा one upon two into five plus one upon five into eight और plus one upon three k minus one three k plus two बराबर k upon six k plus four. ये दे दी समीकरण नंबर एक। ठीक है, अब ये समीकरण नंबर एक के बाद हम क्या करेंगे, अतः n बराबर k प्लस वन पर मान रखेंगे। n बराबर k प्लस वन पर वही सिद्ध करके देखेंगे। पहले तो n बराबर k प्लस वन रख लेंगे इसमें और उसको एल एच एस जो सॉल्व करेंगे उसको आर एच एस के इक्वल ले आएंगे। ठीक है, अतः n बराबर k प्लस वन पर क्या हो जाएगा, one upon two into five, one upon five into eight plus one upon three k minus one और three k plus one, three k minus one और थ्री के प्लस टू है। ठीक है, थ्री के प्लस टू और प्लस नेक्स्ट जो पद होगा वो क्या हो जाएगा, देखो के एन के स्थान पर के प्लस वन रखें तो क्या होगा, थ्री के प्लस टू हो जाएगा, थ्री के प्लस टू और अगला जो पद होगा वो हो जाएगा three k plus five. Clear, यहां से लेकर यहां तक का मान समीकरण एक से रख देते हैं बच्चों। आ, समीकरण एक से जो मान आएगा वो है k upon six k plus four, k upon six k plus four. ठीक है, और साथ में ये है हमारा one upon three k plus two और थ्री के प्लस फाइव। ठीक है, इसमें से हम यहाँ लिख देते हैं समीकरण एक से, कहाँ से लिखा हमने, समीकरण एक से ये मान रखा है, ठीक है। इसमें से हम अपॉन में से टू कॉमन ले लें तो क्या होगा, ये थ्री के प्लस टू बन जाएगा और इसका क्या प्रॉफिट होगा, one upon three k plus two हम डायरेक्ट कॉमन ले लेंगे बच्चों, ठीक है। One upon three k plus two हम पूरे में से कॉमन ले लेते हैं, क्या आ जाएगा one upon three k plus two, ठीक। क्या बचा, के बाई टू बचा और यहाँ बचा one upon three k plus five, clear. अब यहाँ पर हम one upon three k plus two है, यहाँ एलसीएम ले लेते हैं। एलसीएम लेंगे तो कितना हो जाएगा, one upon three k plus two और यहाँ एलसीएम ले लिया two three k plus five, तो यहाँ हो जाएगा k into k plus k into three k plus five और प्लस यहाँ हो जाएगा टू, ठीक है, ये हो गया प्लस टू। सॉल्व कर लेते हैं, one upon three k plus two और यहाँ आ गया हमारा three k square plus five k और प्लस टू अपॉन में two into three k plus five, clear. अब देखिए बच्चों इसके गुणनखंड कर लेते हैं। इसके गुणनखंड क्या होंगे, देखो पांच लेकर आना है, तीन दूनी छः, तो इसके टुकड़े हो जाएंगे three k square plus three k plus two k और प्लस टू, ओके। और अपॉन में क्या है, two into three k plus two और थ्री के प्लस फाइव। यहाँ हम इन दोनों में से कॉमन ले लेते हैं three k, three k common, क्या बचा के प्लस वन। यहाँ से टू कॉमन इन दोनों में से क्या बचा के प्लस वन और अपॉन में हम two into three k plus two और थ्री के प्लस फाइव लिख सकते हैं। देखिए जो अंश में बन गया वो बन गया हमारा थ्री के प्लस टू बन जाएगा एक तो, और साथ में बन जाएगा k plus one, k plus one common ले लिया और अपॉन में क्या है two into three k plus two और थ्री के प्लस फाइव, ये हो गया हमारा three k plus five, okay.
थ्री के प्लस टू से three k plus two cancel हो गया, तो ये हमारा हो जाएगा के प्लस वन, और इसको अगर गुणा कर दें तो ये हो जाएगा सिक्स के प्लस टेन। ठीक है, देखते हैं n बराबर k प्लस वन रखें तो हमारा क्वेश्चन में क्या आना चाहिए। K प्लस वन रखेंगे तो ऊपर तो अंश में k प्लस वन आना चाहिए, यहाँ सिक्स के प्लस सिक्स हो जाएगा, मतलब सिक्स के प्लस टेन। ठीक है, तो इसका मतलब यही आ रहा है कि नहीं आ रहा? देखिए k plus one upon six k plus ten ten आ रहा है, तो हम लिख देंगे अतः n बराबर k प्लस वन पर कथन सत्य है। तो गणितीय आगमन सिद्धांत से, गणितीय आगमन सिद्धांत से कथन प्रत्येक n अवयव कैपिटल N के लिए सत्य होगा। गणितीय आगमन सिद्धांत से कथन प्रत्येक n अवयव कैपिटल N के लिए सत्य होगा। ये हो गया हमारा गणितीय आगमन सिद्धांत से क्वेश्चन कंप्लीट। तो देखिए बच्चों, ये थे कुछ क्वेश्चन गणितीय आगमन सिद्धांत के, और क्वेश्चन हम नेक्स्ट क्लास में करके देखेंगे। डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन है, इसलिए मैक्सिमम क्वेश्चन मैं आपको कराने की कोशिश करूंगा। ठीक है, बस आप इनको नोट करिए और प्रैक्टिस करते रहिए। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.
Subscribe करें हमारा Apex Classes Edutech YouTube channel, साथ ही बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आगे आने वाले सभी यूट्यूब वीडियोस की अपडेटेड नोटिफिकेशंस सबसे पहले आपको मिले। Apex Classes Edutech, subscribe now.